पौरानिक कथाओं में बाज को शक्तियावं सहस का प्रतीक माना जाता था बाज का प्राचिन काल से दुत्य विश्य युद्ध तक दुश्मन और द्वारा कबूत्रों से संदेश का आदान प्रदान करने से रे प्रियोग किया जाता था इतियास इस बात का साक्षी है कि बाज को पाल्तू बनाकर पालने का बाजशाही शौक माना जाता था मैसी पोटीनिया की सब्वेता से इसपस्ट होता है कि ईशा से 1200 साल पहले बाज पाल्तू पक्षी का कार्य करता था छटी शतादी से पहले यूरोप में भी बाज पाल्तू बनाकर के प्रसिक्षित करने का और शिकार करने का अमीर व्यक्तियों का अनौखा अंदास था आठवे शतादी में केंट के समराट एथिल बर्ट ने मैस के आक विसप से सारस का शिकार करने के लिए दो बाजों को प्रसिक्षित करवाने पर भारी मात्रा में खर्च किया था यह पक्षी गरुण पक्षी की भाती होता है पुराने समय में गरुणों को भी प्रस्विक्षित करने का काम किया जाता था परंतु गरुण को प्रस्विक्षित करना बहुत अधी कठिन का रहा था इसलिए गरुण की स्थान पर बाज को प्रस्विक्षित करना शूर किया गया मद्य कालीन गातों में इसकी तुलना आस्मान में चमकने वाली बिजली और तीर की गती से की जाती है इसको उचाई से बहुत प्यार होता है, ये नीचे केवल शिकार करने के समय ही देखता है उड़ते समय बादलों के अंदर भी चला जाता है, इसलिए आस्मान का तथा पक्षियों का राजा माना जाता है पांच किलो मीटर दूर तक देख सकता है, 280 किलो मीटर की रफतार से चल सकता है और इसका शिकार कभी भी बच नहीं पाता है ये मरे हुए पक्षियों का भोजन नहीं करता बलकि स्वयन मार करके उन पक्षियों का भोजन करता है यूरोशिया एवम अफ्रीका में साथ हजार से अधिक इसकी प्रजाती पाई जाती है मुगल काल में लाहौर, आगरा एवम दिल्ली में जब दुरना एवम सारस पक्षियों के शिकार पर प्रत्वंद लगा दिये गए थे तब राजा, बाजशा एवम शाही परिवार बाज के माध्यम से ही शिकार करवाते थे युद्व में जीत कर लोटने वाले राजाओं ने भी बाज़ों को प्रसिक्षित करने एवम शिकार करने का चलन बिक्सित लिया था तेरवी शताब्दी से सत्रवी शताब्दी में यूरोप में बाज़ों को पालने का सामंती एवम मनोरंजब शोक बन गया था मुगल संतनत वावर को बाज़ पालने का बेहर शोक था अकवर एवम शाहजा अपने बाज़ के साथ शिकार करते थे जहांगीन ने तो 4000 बाज़ पाले जिनके प्रस्टिक्षन और पालने पर बहुत अभिक मात्रा में हर्च किया था गुरू हर गोविन सिंग तता गुरू तेक बाहदुर सिंग अपने पालतु बाज़ों से बहुत प्यार करते थे गुरू गोविन सिंग ने मुगल संत्रम के साथ साथ यूथ करने करते समय अपने खालसा सैनिकों के साथ अपने प्रिय बाज़ को भी अपना सहयक बनाया गुरू गोविन सिंग अपने बाज़ को स्वेम अपने हातों से खाना खिलाते थे अगर पंजाब के किसी गाउं में बाज आ जाता था तो शुब और गूरू के संदेश का सूचक माना जाता था बाज को प्रसिक्षित करने के लिए शिशू बाज का प्योग दिया जाता है बाज को प्रसिक्षित करते समय उसकी आँखों पर एक विशेश प्रकार की टोपी से कवर करतेती हैं दोनों पैरों को बांद कर अंधेरी सुनसान जगर पर छोड़ देती हैं ऐसा करने पर बाज धिरे धिरे उस व्यक्ति को पहचान देता है प्रसिक्षक उसके प्यास से अपनी उसकी पसंद का खाना खिलाता है अपने हातों से इसके बाज चम्रे के दस्ताने पहना कर प्रसिक्षक अपने हातों पर बिठा करके इधर उदर घुमाता है ऐसा एक महिने की ट्रेनिंग देने के बाद उसके पैरों में डोरी बांद कर उड़ने और वापिस मालिक के पास आने सिखाया जाता है जब प्रसिक्षक का कहना मानने लगता है तब हवा में उड़ने वाले परिंदों का शिकार करना सिखाते हैं निरंतर अभ्यास करते रहने के कारण ये इतना हुश्यार हो जाता है कि उड़ते हुए कबूतर, तीतर, बटेर, मेना का शिकार बड़ी आसानी से कर लेता है आदिवासी अभी भी पालते हैं ऐसा माना जाता है कि आदिवासी अभी भी शिकार करने के लिए बाजों को पालते हैं आदिवासी कहते हैं जिस पेड़ पर बाज अंडे देते हैं उसके नजर रखते हैं जैसे ही अंडे निकल कर उनने की तयारी करते हैं आधिवाजी पकड़ लेते हैं और पाल कर शिकार करने के योगे बनाते हैं आधिवाजी कोई छोटी सी चिडिया देखकर बाज के सामने छोड़ देते हैं बाज उसे पजपट्टा मार कर नीचे गिरा देता है आधिवाजी उसे उठा लेते हैं जब से चिडिया मारने की बंदूख बनी तब से बाजों को पालने का शोक कम होता चला गया लेकिन अभी भी सीविया, सौदी अरव, पारस की खाड़ी के देश और इशान में पाले जाते हैं अंत में ये निशकश निकल कर आता है कि बाज को हर काल के अंदर अपनी भूमिका का बड़ी शोरता एवं बादूरी के साथ और वफादारी के साथ निभाने वाला माना जाता है